हेलो भाई नमस्कार, मैं डी आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो मित्रों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं insert menu की, और insertmenu में मैं आपको page, table, illustrations and links और हेडर एंड फुटर बता चुका हूं। और आज हम बात करेंगे text की एंड सिंबल्स की। तो आप लोग ये समझ लीजिए, इंसर्ट माने इन सभी चीज़ों को इसमें हम डालेंगे। बात आई समझ में? इंसर्ट माने डालना होता है। तो text बॉक्स का क्या मतलब होता है कि जैसे आपने देखा कोई बुक होती है तो उसमें स्पेशल नोट्स होते हैं, तो उसको साइड में हम लोग उसका समरी लिख देते हैं यहाँ पर। ये इसका मीन्स यूज़ होता है, ज़्यादा उलझने वाली बात नहीं है। उसको जितना भी तुम बहुत हैवीली करके लोगे किसी चीज़ को तो बहुत बड़ी हो जाती है, और सिंपल तरीके से समझोगे तो सिंपल है, बस text बॉक्स लिया, इसमें कोई इंपॉर्टेंट बात लिखनी है बस डाल दी। क्विक पार्ट्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको फाइल में देखना पड़ेगा आपकी प्रॉपर्टी बनी हुई है या नहीं। तो देखिए यहाँ पर ये प्रॉपर्टी यहाँ पर बनी हुई नहीं है। टाइटल जैसे मान लीजिए इसका आ, मैं डाल दूँ माइक्रोसॉफ्ट है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ऑफिस डाल दिया, चलो ऐसे ही डालता हूँ, शॉर्ट डालता हूँ। अभी टैग डाल दिए यहाँ पर, जैसे कि वर्ड डाल दिया, वर्ड Msword है, कमांड डाल दी, this is this this is my file है। अभी यहाँ पर एडमिन का नाम डाल दो, आपको जो कुछ डालना है, तो देव डाल दिया मैंने। अभी यहाँ पर अब देखो यहाँ पर ये सेव कर दिया, मतलब ये सेव ही हो जाता है ऑटोमेटिकली। अब इसके बाद में इंसर्ट पे गए और यहाँ पे तुम्हें कोई क्विक पार्ट डालना है। जैसे क्विक पार्ट का मतलब होता है जल्दी से कोई चीज़ इसको डालना। जैसे ऑथर का नाम डाल दिया, आ गया यहाँ पे ऑथर का नाम। और अभी जैसे मान लीजिए आप लोग आप कमेंट डाली थी अभी यहाँ पे कोई कीवर्ड्स डाला था, कमेंट डाली थी, वही कमेंट आ जाएगी। देखो आ गई, दिस इज़ माई फाइल है, ये दिस इज़ माई फाइल. तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग कोई भी जल्दी से फटाफट एक कोई वर्ड, कीवर्ड वगैरह या टाइटल, ऑथर वगैरह डाल सकते हो, बस यही इसका यूज़ है। चलिए अब इसके बाद में यहाँ दूसरा आता है वर्ड आर्ट। वर्ड आर्ट का क्या मतलब है, आप लोग डिज़ाइन से कोई वर्ड यहाँ पर टाइप कर दो, S double M double C Gonda, ठीक है। अब इसका यहाँ पर बहुत सारी डिज़ाइन आ रही हैं, इसमें से आप चेंज कर सकते हो, ये इसका यूज़ है, हैं। और यहाँ से आप लोग text का डायरेक्शन चेंज कर सकते हो, इस तरीके से लिख सकते हो आप ऐसे करके एज you like, जैसे आपको डिज़ाइन अच्छी लग रही है वैसे आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, सीधी सी बात। अच्छा, इसके बाद यहाँ से आप लोग इसमें कलर वगैरह डाल सकते हो, इसका जो बॉर्डर है, और यहाँ से आप लोग फिल कर सकते हो। क्या फिल कर सकते हो आप, ग्रेडियंट फिल कर सकते हो, और, और ज़्यादा कलर आपको फिल करनी है तो वो कलर फिल कर सकते हो, यहाँ पे जो आपको कलर अच्छा लग रहा है वो डाल सकते हो। अच्छा, इसके बाद में यहाँ पे शेप का इफेक्ट भी चेंज कर सकते हो, इसका ग्लो चेंज कर सकते हो, हैं। और यहाँ से आप लोग इसका जो पीछे का बैकग्राउंड है उसको चेंज कर सकते हो। यहाँ से जो पिक्चर है, इसमें जो पिक्चर मतलब कोई भी एक इमेज अगर हो तो आपके पास, वो यहाँ से इंसर्ट कर दो तो उसके पीछे इमेज आ जाती है। शायद इसमें है नहीं कोई इमेज में, देखता हूँ, चलो डेस्कटॉप पर देखता हूँ, तो ये इमेज इसके पीछे आ जाएगी।
आफ्टर दिस हम बात कर रहे थे यहाँ पर ड्रॉप कैप की। तो ड्रॉप कैप का मतलब होता है, जैसे आपने देखा होगा कि कोई, जैसे आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हो या कोई मैगजीन पढ़ते हो कि एक अक्षर बहुत बड़ा हो जाता है और उसको हम लोग सपोर्टिंग में कैपिटल करके ड्रॉप करके और उससे एक ही लेटर से हम लोग कई सारे लेटर का काम चला लेते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूँ, चलो यहीं पर फटाफट से देता हूँ, राम रमन, राम रमन और यहाँ पर राजा। चलिए अब मैं यहाँ इस आर को ना बड़ा कर दूंगा ऐसे, तो ये एक ही मेरी आर इन सब के काम चला रही है ना, हैं? तो ये मतलब होता है ड्रॉप कैप का। सीधी सी बात, सिंपल, एकदम सिंपल, कोई टेंशन नहीं। अच्छा, इसके बाद में यहाँ पर अब लोग ये ये सिग्नेचर लाइन का मतलब होता है, इसमें जैसे फाइल कोई फाइनल हो गई और उसमें सिग्नेचर डालना है तो यहाँ पे उसका नाम डाल दीजिए, देव डाल दिया, और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। वो पद भी डाल दीजिए आप लोग, अगर पद जैसे मैंने डाल दिया पद, पद डालना ज़रूरी है, मैनेजर पद डाल दिया। इसके बाद में ओके कर दिया इसको, और यहाँ पर देखिए देव मैनेजर आ गया, इसको डबल क्लिक करना है, ओके। और इसके बाद फिर इसको क्लिक करना है, फिर देखो इस तरीके की आपके सामने एक आईडी आएगी, तो यहाँ क्रिएट ओन आईडी करना, ओके करना, फिर इसमें ऐड में रहना, क्रिएट करना, और इसके बाद यहाँ पर इमेज जो आपने सेलेक्ट करके रखी है साइन की, उस इमेज को आप लोग यहाँ पर एक बार ले लेना, और इस तरीके से आपके फाइल में साइन हो जाएंगे, जैसे आजकल डिजिटल साइन होके आ रहे हैं, ठीक है। अब इसमें काम नहीं करने देगा आपको, क्योंकि फाइल लॉक हो गई, रीड ऑन नहीं हो गई, तो इसको एडिट एनीवे करें, ओके करें, ओके करें, और बस आप लोग काम कर सकते हो अब इसमें, ठीक है। चलिए इसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर डेट एंड टाइम हो गया, सिग्नेचर लाइन हो गया, सिग्नेचर लाइन हो गया। डेट एंड टाइम का मतलब यहाँ पर जो करंट में डेट एंड टाइम आपके लैपटॉप में आ रही है उसको आप इंसर्ट कर सकते हो क्विक, एकदम बढ़िया जल्दी। चलिए इसके बाद में यहाँ पे ऑब्जेक्ट पर जाते हैं। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है कि कोई भी आप लोग एक जैसे किसी फाइल की लिंक या बार बार कोई काम पे जाना पड़ रहा है, बार बार एक्सेल की सीट खोलनी पड़ रही है या पेंट पे जाना पड़ रहा है, तो आप लोग यहाँ से एक लिंक बना सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर अभी फटाफट से आपको बिट मैप इमेज की लिंक बना के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये कोई मैंने ऐसे करके कोई ड्राइंग करी, ऐसे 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 करके ये, और मैं यहाँ से ड्राइंग करने के बाद अब बैक हो जाता हूँ। देखिए अब मैं यहाँ पे ये मेरी ड्राइंग आ गई, इसको डबल क्लिक करूँगा तो तुरंत मैं वहीं चला जाऊँगा, और इसके बाद में आप यहाँ पे दोबारा भी कलर एडिट कर सकते हो। ओके, आ, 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 ये देखिए यहाँ पे हमने कलर फिल कर दिया, और इसके बाद में हम इसको यहाँ से बैक करके जाएंगे तो आप लोग देखो ये दिख रहा है ना, तो ऐसे करके इसको डबल क्लिक करोगे तो फिर भी आप बिट मैप इमेज पर चले जाओगे। चलिए इसके बाद में यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट क्लियर हो गया, सारा कुछ ही क्लियर हो गया। अब हम यहाँ क्वेश्चन पे आ गए। तो ये क्वेश्चन जो है वो क्या करता है कि यहाँ से हम लोग कोई भी जैसे सवाल वगैरह टाइप करते हैं ना, मैथ का पेपर वगैरह टाइप करना है तो यहाँ पर बट्टे वगैरह की संख्या लिखनी है, या फिर भी आप कोई भी स्क्रिप्ट यहाँ से ले सकते हो। जैसे मुझे चार बट्टे पाँच लिखना है तो अभी चार बट्टे पाँच तो मैं यहाँ पर लिख ला ईजिली। अभी यहाँ से अगर मेरे को सही में करना है, जैसे पाँच पचपन आ गया और गलत कर गया, इसके बाद में यहाँ पे ऐसे, चलिए यहाँ से इसको बंद कर देते हैं, इधर एक बार आ जाते हैं।
इस तरीके से। अभी यहाँ पे पाँच सही चार बट्टे पाँच लिख दिया। तो ये इस तरीके से आप लोग यहाँ पर सवाल वगैरह लिख सकते हो। इस पर एक बार डबल क्लिक करोगे ना तो फिर आप वहीं पहुँच जाओगे एक बार। अब देखो यहाँ से ये सारे आप लोग साइन वगैरह डाल सकते हो, ठीक है, है? मतलब आपको यूज जो करने है क्वेश्चन यहाँ पे, वो क्वेश्चन यहाँ से आप लोग डाल सकते हो। अच्छा, इसके बाद में हम लोग बात कर रहे थे आगे सिंबल। सिंबल मतलब होता है चिन्ह। ये चिन्ह आपको ये चिन्ह में से काम है तो उसको डाल लीजिए। अगर इसके अलावा और भी चिन्ह चाहिए तो यहाँ से अंदर चले जाइए और बहुत सारे यहाँ पे चिन्ह मिल गए आपको। इसके बाद में अगर ये भी काम के नहीं है तो आप लोग यहाँ चले जाइए, इसमें और ज़्यादा और ज़्यादा इसमें सिंबल है तो कोई भी सिंबल आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। वैसे मान लीजिए मैंने ये सिंबल एक डाल लिया और एग्जाम्पल के लिए मैंने यही डाल लिया, इंसर्ट कर दिया, इंसर्ट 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 ओके कर दिया। देखो ये सारे यहाँ पर डल गए, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा insert menu आज समाप्त होता है। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे अगली वीडियो में मिलता हूँ। जय हिंद, जय भारत।